हाँ जी गाइस, क्या हाल चाल है सभी का? आई होप सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर करें। तो आप सभी का स्वागत है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में। छोटा वीडियो रहेगा, सभी से रिक्वेस्ट है कि स्पीड बढ़ा के देखना है यार, 1.25x या 1.5x पे देखना वीडियो, जिससे समय बचे। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे वो तीन गलतियों का जो करंटली एक आरआरबी पीओ या क्लर्क प्रिपेयरिंग स्टूडेंट्स कर रहा है, जो मेरे को देखने को मिल रहा है कि ये गलतियां हर साल बच्चे करते हैं और इस साल भी वही बात है। जून का महीना चल रहा है, बहुत ही क्रूशियल मंथ है, गेम चेंजर मंथ है बहुत सारे बच्चों के लिए, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो सिंसियर भी है बट कहीं कहीं कुछ कुछ गड़बड़ भी कर रहे हैं। तो उन तीन गड़बड़ पे, उन तीन गलतियों पे अपने बात करेंगे और कैसे उसको रेक्टिफाई किया जाए। ठीक है जी, तो सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो गलती जो अपने डिस्कस करेंगे वो ये है, only pre preparation, only pre preparation चल रही है, सिर्फ प्री की तैयारी चल रही है बच्चों की, सिर्फ प्री की तैयारी कर रहे हैं, मेंस को भूल चुके हैं। मेंस का ऐसा सोच लिया कि सर प्री पढ़ेंगे हम आराम से जून में, आराम से जुलाई में, अगस्त में फिर अपना पेपर है ही, और उसके बाद सर 20-25 दिन में अपने मेंस क्लियर कर लेंगे। यही सोच रहे हो, प्लानिंग यही बना रखी है कि ऐसे ही करना है तो फिर और क्या, यही तो हुई बात। यार एक बात मुझे बताओ, प्री के लिए अगर आप दो दो महीने दे रहे हो और मेंस आप इसका मतलब 20 दिन में निकाल लोगे, बात का कोई सेंस निकलता है? कोई लॉजिक लगता है इस बात में? प्रैक्टिकल लग रहा है आपको? सुन के ही आप खुद से सुनोगे फिर से तो लगेगा अरे यार ये तो बात का कोई सेंस ही नहीं। तो सर इससे कैसे बचे? इससे बचने का तरीका ये है कि मेंस की जो प्रिपरेशन है ना वो अभी से शुरू हो जानी चाहिए। अगर आप लोगों ने प्री के अपने प्री के अपने कंसेप्ट्स क्लियर कर लिए, प्री की सर्टेन लेवल पे प्रैक्टिस भी कर ली है, स्पीड अभी उतनी नहीं आई सर, स्पीड अभी उतनी नहीं आई है, स्पीड के लिए अभी अपने को मॉक्स देते रहना पड़ेगा, प्रैक्टिस करती रहनी पड़ेगी, तो वो चालू रखो, बट उसके साथ मेंस की शुरुआत कर दो यार। अब टॉपिक वाइज मेंस की शुरुआत कर दो, मेंस का अच्छे से कंप्लीट करना स्टार्ट करो सभी सब्जेक्ट्स के लिए, इंग्लिश या हिंदी जो भी ले रहे हो, क्वांट्स है, आपके रीजनिंग है, सब कंप्लीट करना स्टार्ट कर दो यार, क्योंकि बाद में समय नहीं मिलने वाला। ये बात तो मैं आपको पक्के से बोलता हूँ, लिख के ले लो आप। जिसमें जीए भी आता है, करंट अफेयर्स भी आता है, उनकी भी तैयारी करनी पड़ेगी, करंट अफेयर्स का भी तो रिवीजन करना पड़ेगा या फिर प्रिपेयर करना स्टार्ट करना पड़ेगा ना, तो वो भी स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मेंस की तैयारी साथ में स्टार्ट कर दो। अब ऐसा कोई बच्चा है जो बिल्कुल ही बिगिनर है तो वो अलग बात है, उसको पहले कंसेप्ट वगैरह एक बार थोड़े अपने ठीक ठाक करने पड़ेंगे, थोड़ी प्रैक्टिस करके फिर वो मेंस की स्टार्ट कर सकता है, बट करनी प्री से पहले ही पड़ेगी, ये बात मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। कहाँ से कर सकते हैं सर इसकी प्रिपरेशन? इसकी प्रिपरेशन रीजनिंग और क्वांट्स के लिए अपना लक्ष्य बैच चल रहा है, उसके लिए एनरोल कर जाओ। अकेला रीजनिंग चाहिए तो रीजनिंग भी उठा सकते हो, रीजनिंग क्वांट्स दोनों का कंप्लीट चाहिए तो वो भी ले लीजिए। आज आज के लिए कोड भी आप लोगों के लिए वैलिड है, V T twenty code. V T twenty code आज आज के लिए आप लोगों के लिए वैलिड भी है, सीधा ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। कल से जो ओरिजिनल प्राइस है उसी पे लेना पड़ेगा, ठीक है जी। ये तो बात हुई सबसे पहले पॉइंट की, जो गलती कर रहे हो उसको सीरियसली अभी रेक्टिफाई करो, चाहे कितना भी लग रहे हो कि नहीं सर यार प्री में एक बार पहले स्पीड एकदम परफेक्ट हो जाए, परसेंटाइल एकदम परफेक्ट आने लग जाए, तब सोचेंगे सर मेंस का। यार तब तक बहुत लेट हो जाएगा, मेंस की भी अब प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी अपने को, है ना। नहीं तो प्री प्री निकाल के कर क्या लोगे ये बताओ मुझे। मेरिट तो मेंस से ही बनेगी ना, मेंस की पढ़ाई करनी बहुत जरूरी है और लंबे समय तक करनी पड़ती है, थोड़ा टाइम उसको देना पड़ता है, ठीक है जी। अब दूसरा पॉइंट क्या है सर, दूसरी मिस्टेक क्या कर रहे हैं सर हम? दूसरी मिस्टेक यार आप ये कर रहे हो, ये बड़ी कॉमन रहती है कि एक ही सब्जेक्ट के लिए, हर सब्जेक्ट मतलब के लिए आप मल्टीपल मल्टीपल टीचर्स फॉलो करते हो। एक सब्जेक्ट्स के लिए मल्टीपल टीचर्स, मल्टीपल फैकल्टीज। रोजाना रीजनिंग का अगर आरआरबी पीओ प्री का अपने को प्रैक्टिस करना है तो तीन टीचरों की तीन अलग अलग क्लासेस लगा रहे हो, फिर काय का टाइम मिलेगा आप लोगों को यार? कैसी अजीब सी बचकाना बातें करते हो आप लोग, हैं, कैसी अजीब सी बातें करते हो। अब रीजनिंग है तो रीजनिंग के लिए एक टीचर काफी है, क्वांट्स है तो क्वांट्स के लिए काफी है, करंट अफेयर्स है तो उसके लिए काफी है। आप पीडीएफ आपको टीचर्स की चाहिए तो उनके टेलीग्राम ग्रुप और इधर उधर से मिल ही जाती है, वो सेल्फ प्रैक्टिस के लिए बना के रख के आराम से करते रहो सॉल्व, वो तो बिल्कुल सही है। क्लासेस ही लगाते रहोगे रीजनिंग की, सर आरआरबी प्री की तीन जगहों से क्लासेस लगा रहा हूँ, एक्स जगह से भी, वाई से भी, जेड से भी, तो फिर टाइम कहाँ मिलेगा खुद की प्रैक्टिस करने का, मॉक देने का, बाकी सब्जेक्ट कवर करने का, मेंस भी पढ़ने का? टाइम थोड़ा ना बचेगा। टाइम तो चौबीस घंटे ही है ना, और चौबीस में से सात आठ घंटे सोना भी है, दो तीन घंटे बाकी इधर उधर भी निकल जाते हैं टाइम। टाइम तो बेसिकली दस एक घंटे का ही होता है एप्ट टाइम माने तो बच्चे के पास पढ़ने के लिए, सही से पढ़े तो, और दस घंटे सही से पढ़े तो खूब निकाल लेता है। कुछ बच्चे ऐसे भी है जो ज़्यादा मेहनती है, ग्यारह बारह घंटे भी निकालते हैं, उनके लिए तो उनकी बात ही अलग है, बट दस घंटे तो हर बच्चा निकाल सकता है मेरा मानना है, अनलेस जॉब कर रहा हो तो अलग बात है, बट जो फुल टाइम अपने प्रिपरेशन में ही है वो तो निकाल ही सकता है। तो उसमें फिर समय कहाँ बचेगा बाकी चीज़ें करने का। तो एक सब्जेक्ट के लिए एक टीचर काफ़ी है, सोर्सेज आप ले सकते हो, उनकी पीडीएफ वगैरह लेके खुद से सॉल्व करो। तो इस इस बात को जल्दी से रेक्टिफाई करो, ठीक है, डन। अच्छा अच्छा, तीसरा पॉइंट क्या है सर? तीसरा पॉइंट यार मेरे ख्याल से बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मॉक टेस्ट के रिगार्डिंग। कि यार मॉक्स वगैरह आप दे रहे हो, मॉक्स का बाद में एनालिसिस नहीं कर रहे अच्छे से।
मॉक्स का अच्छे से एनालिसिस नहीं कर रहे, चाहे वो प्री के मॉक्स हो चाहे वो मेंस के मॉक्स हो, दोनों बहुत जरूरी हैं यार, दोनों बहुत जरूरी हैं कि इनका एनालिसिस आप सही से करो। अच्छा, वो बच्चे जो मॉक्स दे ही नहीं रहे उनके लिए तो क्या ही बोलूं, जाग जाओ। मॉक्स नहीं दोगे तो प्री की स्पीड का कहाँ से पता चलेगा। चलो प्री का लेवल आ गया, मेंस का भी मॉक, मेंस का सर सर्टेन प्रैक्टिस करते हुए हो गया, मेंस का भी मॉक दोगे तब तक कंपोजिट टाइम को कैसे बिठाना है, किसको कितना टाइम कैसे कैसे देना है, अपने लिए कौन सा ज्यादा जम रहा है वो पता कैसे चलेगा, इन मॉक से ही तो पता चलता है, इन्हीं से तो आइडिया लगेगा। और उसका फिर आपको एनालिसिस नहीं करना अच्छे से कि बस सर मॉक दे दिया उसके बाद जो जो हुए नहीं वो सॉल्व कर लिया आगे बढ़ के, वो मॉक थोड़ा ना होता है, वो तो प्रैक्टिस हुई, वो तो टाइमर लगा के प्रैक्टिस कर लिया आपने। मॉक्स का पर्पस क्या है? मॉक्स का पर्पस है कि भाई करने के बाद सॉल्व कर रहे हैं, एनालिसिस भी करें ना साथ में कि भाई कहां पर मेरे से गलती हुई, कौन कौन सा पोर्शन जो मैंने पहले उठा के गलती कर दी, इसको पहले नहीं उसको पहले करना चाहिए था, सिली Mistakes मैं कितनी कर रहा हूं, कौन से टॉपिक्स में कर रहा हूं, ये सारी चीजों का लॉग अपने पास होना चाहिए ना कि अगली बार मैं मॉक दूं तो इन चीजों को सही करके उनमें सुधार कर सकूं, नहीं तो वो गलतियां बस आप खिसकाते जाओगे, बोलते हैं ना अंडर द कारपेट, अब बस छुपाते रहोगे छुपाते रहोगे, वो एग्जाम में निकलनी है। एग्जाम में तो सच्चाई निकलनी निकलनी है ना, एग्जाम की बात ही यही सबसे अच्छी है, सच्चाई बाहर आई जाएगी। तो छुपा के फायदा क्या है, उसको देखो अच्छे से, उसको सही करो। एक मॉक से दूसरे मॉक में जा रहे हो तो वही गलतियां जब आप उन पे काम करोगे, उनको रिमाइंड करवाओगे खुद को कि ये ये काम नहीं करने अपने को, तभी तो उनमें सुधार होगा। तो मॉक्स का एनालिसिस दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो प्री हो चाहे वो मेंस हो, दोनों के लिए क्यों है मैंने आपको बता दिया। अच्छा, मॉक्स सर कहाँ से दे? मॉक्स के लिए यार अभी ओलीबोर्ड का आज लास्ट डे है सेल का, जिन बच्चों ने अभी तक इनकी टेस्ट सीरीज नहीं खरीदी है ना, खरीद लो यार। सिर्फ आरआरबी के लिए नहीं बोल रहा मैं, सिर्फ आरआरबी आरआरबी के लिए नहीं बता रहा हूं मैं, इन जनरल बैंक Exams के लिए बहुत ही क्वालिटी, स्पेशली मेंस का तो इतना क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा पूछो ही मत। अच्छा, अच्छी चीज ये है कि आज लास्ट डे है सेल का, ये कोड लगा दो, सीधा 20% ऑफ मिल जाएगा। लो जी, एक और 20% ऑफ आप लोगों के लिए, सीधा 20% ऑफ मिल रहा है। और कमाल की बात यह है कि जो इनकी टेस्ट सीरीज या जो इनका सब्सक्रिप्शन है ना, उस पर 2 टाइम्स की वैलिडिटी भी मिल रही है। इनका जो बैंकिंग सब्सक्रिप्शन है ना, वो 2 टाइम्स की वैलिडिटी भी प्रोवाइड कर रहा है। पर आज लास्ट डे है, आज लास्ट डे है, लास्ट डे है इनके इस ऑफर का, आखिरी दिन है। तो कुछ घंटे आपके पास बचे होंगे जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, तो जल्दी से जाओ, ये कोड लगाओ, 20% ऑफ पाओ, 2 गुना वैलिडिटी मिलेगी और बढ़िया तरीके से मॉक्स वगैरह दो यार, उनका अच्छा एनालिसिस करो, नहीं तो सिलेक्शन कैसे होगा, है ना। तो ये तीन बातों पे आपको काम करने की जरूरत है और अभी काम करने की जरूरत है, वेट नहीं करना। क्योंकि आपको मैं एक सच्ची बात बताता हूं यार, आपके पाँच एक अगस्त से पेपर वगैरह स्टार्ट हो जाएंगे, चाहे वो आरआरबी क्लर्क प्री के हों चाहे आरआरबी पीओ प्री के हों। तो उससे 10 से 15 दिन पहले तो ऑटोमेटिकली आप प्री वाले ज़्यादा जून में चले जाओगे, मेरे से लिखवा के ले लो, क्योंकि एंजाइटी होने लग जाती है ना कि यार प्री इतना पास है, प्री इतना पास है। दस एक दिन पहले तो हर बंदा स्टार्ट हो ही जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा फोकस या ऑलमोस्ट पूरा फोकस प्री पे देने लग जाता है। ठीक है जी, वो तो टाइम गया ही गया। अच्छा, उसके अलावा फिर अपने पास समय कितना बचा, जून भी आधा जून निकल गया, आधा जून बचा है, जुलाई, जुलाई के आखिरी का आप मान के चलो आखिरी के चार पांच दिन तो आप वैसे ही प्री पढ़ना स्टार्ट कर ही दोगे। चार पांच दिन क्या बोलता हूँ मैं, तो हफ्ते भर पहले आखिरी जो हफ्ता है जुलाई का वो वैसे पढ़ लोगे। तो जुलाई के तीन हफ्ते हैं आपके पास, और ये जून के जो दो एक हफ्ते जो बचे हैं, दो या तीन हफ्ते ज़्यादा ज़्यादा, ये आपके पास है कि इनमें मेंस की भी पढ़ाई करो यार, क्योंकि प्री देते देते आपका अगस्त आधा निकल जाएगा, सितंबर में फिर आपका मेंस का एग्जाम है, फिर टाइम ही क्या बचेगा, है ना। तो मेंस की पढ़ाई भी बहुत जरूरी है, बैलेंस करना बहुत जरूरी है। ठीक है जी, एक जाते जाते एक पॉइंटर और है, एक्स्ट्रा पॉइंटर आप सभी के लिए, वो है रिगार्डिंग टाइम टेबल। एक टाइम टेबल सेट करना सीखो खुद के लिए, ऐसी हवा में हाथ मत मारो, है ना, ऐसी हवा में हाथ मत मारो कि सर मारते रहेंगे मारते रहेंगे, कभी ना कभी तो लगेगा टारगेट पे। ये क्यों करना है आपको, ये क्यों करना है, थोड़ा सा दिमाग लगा लो ना, सेल्फ एनालिसिस थोड़ा सा कर लो ना, अपनी प्रिपरेशन का एक टाइम टेबल सेट कर, कर लो खुद के लिए कि भाई मैं आठ घंटे पढ़ रहा हूँ तो आठ घंटे का डिवीजन क्या है मेरा, ये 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 काम करूंगा। टाइम टेबल को एसोसिएट कर दो अपने डेली टारगेट्स के साथ, डेली टारगेट्स के साथ इसको एसोसिएट करके इस तरह का अपना टाइम टेबल सेट करो कि हाँ भैया टाइम टेबल मेरा ये है, इतने से इतने बजे, इतने से इतने बजे, इतने से इतने बजे, इतने बजे, इतने बजे, कितने बजे भी हो। मैं ये नहीं बोल रहा सुबह चार बजे उठना जरूरी है, पांच बजे उठना, कोई जरूरी नहीं है। मैं जब प्रिपरेशन करता था बारह बजे उठता था, क्योंकि रात को पढ़ाई करता था, सुबह सोता ही चार पांच बजे था, तो बारह बजे आराम से उठता था, वहीं से मेरा दिन स्टार्ट होता था, ब्रेकफास्ट वगैरह सारी चीजें। तो आप लोगों के लिए जो बेस्ट है उस तरीके से करो, टाइम टेबल बनाओ, एक बढ़िया टाइम टेबल सेट करो और उसको डेली टारगेट्स के साथ एसोसिएट करो कि भाई इतने से इतने में मुझे ये काम करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है, इतने मेरे पास काम है पांच से छह, ये मुझे पूरे दिन में कंप्लीट करने हैं, इसके लिए मैं हंड्रेड परसेंट दूंगा हर रोज। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? तो ये सब काम अगर आप करोगे ना तब जाके आपको सक्सेस मिलेगा। ठीक है, अब जाने से पहले सभी के लिए रिमाइंडर है फिर से, आज अपने VT20 का लास्ट डे है, तो जिन बच्चों ने अभी तक लक्ष्य बैच नहीं खरीदा है, समय खराब मत करो यार। कहां पर हो आप लोग? दो क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी है, इतनी शानदार क्लासेस लिए, अब यार खुद से खुद का बोलना है इतना कितना अजीब लगता है यार, पर क्या करें, काम ही ऐसा है। तो लक्ष्य, लक्ष्य जो बैच है अपना आरआरबी का बैच है 2023 का, आरआरबी के लिए बैच है, specifically mains, specifically mains plus pre का अपना फुल पेपर्स के थ्रू प्रैक्टिस वगैरह अपने करेंगे, बट ज्यादा फोकस मेंस पे है।
VT20 code लगा के 20% आपको सीधा ऑफ मिल जाएगा। इसमें क्वांट्स और रीजनिंग दोनों कवर्ड है। ये भी मैंने एक वर्जन निकाला है और एक ओनली रीजनिंग वाला वर्जन भी निकाला है लक्ष्य बैच का, ओनली रीजनिंग वाला वर्जन भी निकाला है, ठीक है। क्वांट्स और रीजनिंग वाला जो है आपके अभी डिस्काउंट के बाद 639 में पड़ेगा, ये आपका डिस्काउंट के बाद 399 का पड़ेगा। अच्छा, इन सारे झमेलों से निकलना चाहते हो कि सर हमें सिर्फ आरआरबी की तैयारी नहीं करनी, हमें तो सर सारे बैंक एग्जाम्स की तैयारी करनी है, तो इस साल ऑलरेडी मैंने बहुत ही जबरदस्त जबरदस्त बैचेज ऑलरेडी करवा दिए हैं आपके। टॉपिक वाइज मिसलेनियस का, क्वांट्स रीजनिंग का प्रैक्टिस कोर्स ऑलरेडी अभ्यास 1.0 के फॉर्म में करवा दिया। आपका topic wise puzzle sitting arrangement, quants और रीजनिंग का हाईएस्ट लेवल की बात कर रहा हूं मैं यहां पर, पीओ मेंस लेवल तक का ये ऑलरेडी करवा दिया अभ्यास 2.0 के फॉर्म में। अच्छा, कोई बच्चा सिर्फ आ, ऐसा है जो बिगिनर है सर, कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हैं, साल के स्टार्टिंग में virtuous ग्रूम आपको रीजनिंग और क्वांट्स दोनों का करवा दिया, तो ये कोर्स तो ऑलरेडी करवा दिए हैं, एक दो तीन, ये चौथा कोर्स है इस साल साल का आपके लिए लक्ष्य बैच, है ना। तो आपको ऐसा है कि नहीं सर हमें बार बार कोर्स नहीं खरीदना है, एक आपका कॉमन सब्सक्रिप्शन मिल जाए जिसमें सारे कोर्सेज आ जाए, नए वाले पुराने वाले, जिस दिन हम खरीदे उससे एक साल तक जो भी आपके प्लेटफॉर्म पे आए सब हमको मिले। तो उसके लिए आपको क्या खरीदना पड़ेगा, उसके लिए आपको हमारा एनुअल सब्सक्रिप्शन खरीदना पड़ेगा जिसका नाम है मम्मी सब्सक्रिप्शन, जिसका नाम क्या है, मम्मी सब्सक्रिप्शन है, एनुअल सब्सक्रिप्शन है ये हमारा। और ये आपका आज आज के लिए पड़ेगा कितने का सर, सोलह सौ रुपए का। सब्जेक्ट्स हम कवर करवाते हैं quants and reasoning, sixteen hundred rupees का यूजिंग दिस कोड। हाँ भाई क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बिल्कुल। अच्छा, एक और रिमाइंडर आप लोगों के लिए ओली बोर्ड वालों की तरफ से, ओली बोर्ड वाला जो है उसकी तरफ से और रिमाइंडर है कि ओली बोर्ड का भी आज लास्ट डे है सेल का, तो जो भी बच्चा कोई भी टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहता है तो ओली बोर्ड का मैं सजेशन दूंगा, बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको यहाँ मिलेगा। यूजिंग द कोड ध्रुव सीधा 20% आपको ऑफ, साथ ही साथ two X validity, two times validity भी मिल रही है, बट आज आखिरी दिन है, याद रखिएगा, ठीक है जी। लिंक्स वगैरह सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Now that's all for today session, take care.